Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में करंट अफेयर्स जनरल अवेयरनेस 2018 के टॉप 25 लेटेस्ट क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो को आप स्किप ना करते हुए लास्ट तक जरूर देखें। और दोस्तों, उसके अलावा यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करके जो बगल में बेल आइकन उसको जरूर प्रेस करें, ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड डेली वीडियोस मिलती रहे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, दिसंबर 2018 में किसे भारतीय फिल्म एवं टेलीविज़न संस्थान यानी एफ टी I I के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो भारतीय फिल्म एवं टेलीविज़न संस्थान के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है बृजेंद्र पाल सिंह को, यानी ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने film and television institute of India के अध्यक्ष पद पर बृजेंद्र पाल सिंह को नियुक्त किया है। इससे पहले अनुपम खेर थे दोस्तों इसके अध्यक्ष, जो इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। तो अब आपको याद रखना, नए अध्यक्ष बन गए Brijendra Pal Singh. Film and television institute of India की स्थापना कब हुई थी? 1960 में। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में, तो आगामी एग्जाम से पूछा जाएगा। और इसका हेडक्वार्टर है पुणे, महाराष्ट्र में। ठीक है, तो इतने पॉइंट आपको याद रखना है, ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 12 दिसंबर 2018 को किस देश ने आउटडोर धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाया है? तो आउटडोर धूम्रपान पर प्रतिबंध लगा दिया दोस्तों स्वीडन ने, यानी ऑप्शन डी करेक्ट है। देखिए, स्वीडन की जो संसद है दोस्तों, रिक्सडेगन ने आउटडोर धूम्रपान को निषेध कर दिया है एक बिल पारित करके। और इसके अंतर्गत पब्लिक प्लेस दोस्तों, जैसे खेल के मैदान, ट्रेन स्टेशन प्लेटफॉर्म पर धूम्रपान करना निषेध हो जाएगा। ठीक है, तो आउटडोर धूम्रपान पर प्रतिबंध लगा दिया है स्वीडन ने, ये आपको याद रखना है। दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें, मोटिवेट हौसला बढ़ाने के लिए। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें जो भी आपके फ्रेंड्स एग्जाम की तैयारी करें, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण कौन करेंगे? तो मध्य प्रदेश के जो नए मुख्यमंत्री होंगे दोस्तों वो होंगे कमलनाथ। ठीक है, कमलनाथ। देखिए, अभी हाल ही में जो पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुआ, जिसके अंतर्गत मध्य प्रदेश में टोटल 230 विधानसभा सीटें थीं, उसमें से कांग्रेस को 114 सीटें मिली हैं और बीजेपी को इसमें मिली हैं 109, 109 सीटें। ठीक है, तो मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री होंगे कमलनाथ। इससे पहले कौन थे? शिवराज सिंह चौहान। ठीक है, और मध्य प्रदेश के वर्तमान गवर्नर कौन है? राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। तो मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री हो जाएंगे कमलनाथ। तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, 2018 में विधानसभा चुनाव के बाद मिजोरम के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो ये लिए दोस्तों जोरमथंगा। ठीक है, ऑप्शन सी। ये जो दोस्तों जोरमथंगा है, इनकी पार्टी का नाम है मिजो नेशनल फ्रंट। ठीक है, और 40 सीट थी टोटल यहाँ पे मिजोरम में, जिसमें 26 सीट मिली है मिजो नेशनल फ्रंट को, जबकि इससे पहले सत्तारूढ़ कांग्रेस थी उसको मात्र 5 सीटें मिली हैं। ठीक है, तो अब मिजोरम के नए जो मुख्यमंत्री बनेंगे जोरमथंगा, इससे पहले थे ललथन हावला। और मिजोरम के जो राज्यपाल हैं दोस्तों, गवर्नर है वो रा-, के राजशेखरन।
तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। दोस्तों, इस वीडियो में आपको जितने भी क्वेश्चन बताऊंगा बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक क्वेश्चन काफ़ी सेलेक्टेड है, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगला क्वेश्चन है, दिसंबर 2018 में तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? तो तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री लगातार दूसरी बार बन गए हैं के चंद्रशेखर राव, यानी कल कलवकुंतला चंद्रशेखर राव, के चंद्रशेखर राव, ठीक है। तेलंगाना राष्ट्र समिति इनकी पार्टी का नाम है, ठीक है। और देखिए दोस्तों, तेलंगाना के जो राज्यपाल हैं ई एस एल नरसिम्हन, ठीक है, ई एस एल नरसिम्हन है। तेलंगाना का गठन कब हुआ था दोस्तों? तो आंध्र प्रदेश से अलग होकर तेलंगाना राज्य का गठन हुआ था 2 जून 2014 को, ठीक है। तो ये आपको भी ये भी फैक्ट याद रखना है, एग्जाम में पूछा गया है कई बार। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक के नए गवर्नर कौन है? तो आरबीआई के नए गवर्नर बन गए हैं दोस्तों शक्तिकांत दास, ठीक है, शक्तिकांत दास बन गए हैं। इससे पहले जो थे उर्जित पटेल, उन्होंने अपने पास से इस्तीफा दे दिया था। तो आरबीआई के नए गवर्नर बनाए गए। पच्चीसवें नंबर के क्रम भी याद रखना है, पच्चीसवें नंबर के हैं, शक्तिकांत दास को बनाया गया। आरबीआई का मुख्यालय जरूर याद रखिए, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, मुंबई में है। आरबीआई की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935 को और राष्ट्रीयकरण इसका किया गया था आरबीआई का एक जनवरी 1949 में। इतने पॉइंट आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन सेवेंथ है, दिसंबर 2018 में मणिपुर के निम्नलिखित खिलाड़ियों में से किसे मीथो इलीमा खिताब से सम्मानित किया गया? तो ये किया गया दोस्तों मैरी कॉम को, ऑप्शन बी। मणिपुर गवर्नमेंट ने दोस्तों इम्फाल में एक समारोह में मीथो इलीमा यानी उत्कृष्ट रानी के खिताब से विश्व महिला मुक्केबाजी में छः बार की गोल्ड मेडल विजेता एमसी मैरी कॉम को इसमें सम्मानित किया है, ठीक है। तो मीथो इलीमा यानी उत्कृष्ट रानी खिताब किसको सम्मानित किया गया है? छः बार की gold medallist MC Mary Kom, मुक्केबाज एमसी मैरी कॉम को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री कौन बनेंगे? तो राजस्थान के नए सीएम बनेंगे दोस्तों अशोक गहलोत, ठीक है, ऑप्शन बी अशोक गहलोत। और आपको बता दें कि सचिन पायलट को डिप्टी सीएम बनाया जाएगा, ठीक है, उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट को बनाया जाएगा। इससे पहले थी वसुंधरा राजे। राजस्थान के वर्तमान गवर्नर कौन है? कल्याण सिंह। और राजस्थान दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा जाता है राजस्थान से रिलेटेड, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो राजस्थान। तो अब यहाँ पे आपको याद रखना है कि राजस्थान के नए मुख्यमंत्री कौन हो जाएंगे? अशोक गहलोत और डिप्टी सीएम सचिन पायलट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित प्रतिभागियों में से किसे मिस वर्ल्ड 2018 के रूप में ताज पहनाया गया है? तो दोस्तों मिस वर्ल्ड 2018 का ताज पहन मिला है वेनेसा पोंस डी लियोन को। यहाँ पे आपको ये भी याद रखना है कि कहाँ की हैं, किस देश की है, मैक्सिको की हैं, ठीक है। और 2017 का मिस वर्ल्ड किसने जीता था? तो हरियाणा राज्य की मानुषी छिल्लर, मिस वर्ल्ड 2017 मिला था, इन्होंने ताज पहनाया है। मिस वर्ल्ड 2018 के याद रखना है आपको यहाँ पे वेनेसा पोंस डी लियोन जो कि मैक्सिको की हैं।
एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत की तरफ से पहला मिस वर्ल्ड किसने जीता था? रीता फारिया ने जीता था, ठीक है। पहली मिस वर्ल्ड विजेता थी भारत की तरफ से रीता फारिया। तो अभी आपको ये याद रखना है कि मिस वर्ल्ड 2018 के ताज किसको पहनाया गया है? मैक्सिको की वेनेसा पोंस डी लियोन, ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन टेंथ है दोस्तों, निम्नलिखित लेखकों में से किसे हिंदी भाषा के उपन्यास श्रेणी में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाएगा? तो हिंदी भाषा के उपन्यास श्रेणी में साहित्य अकादमी पुरस्कार ये दिया जाएगा हिंदी की प्रसिद्ध लेखिका चित्रा मुद्गल को दिया जाएगा। चित्रा मुग्धा समेत 24 लेखकों को इस बार ये पुरस्कार देने की घोषणा की गई है, ठीक है। और आपको बता दें चित्रा मुद्गल को उनके उपन्यास पोस्ट बॉक्स नंबर 203 नाला सोपारा को पुरस्कार के लिए चुना गया है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, उनका उपन्यास भी याद रखना है, post box number 203 Nala Sopara. Question number eleventh है, निम्नलिखित में से किस पुस्तक के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दो अठारह दिया गया? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन बी आँख, ठीक है। ये प्रमुख कश्मीरी लेखक, लघुकथा लेखक हैं। प्रतिष्ठित प्रसारक मुश्ताक अहमद ने अपने लघु कथा संग्रह आँख के लिए इस साल का साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस फिल्म ने भारत के उनचासवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में स्वर्ण मयूर पुरस्कार जीता है? तो देखिए, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा में जो समापन हो गया इसका 2018 का, इस कार्यक्रम में सर्गेई लोजनित्सा द्वारा निर्देशित फिल्म डोबांस ने प्रतिष्ठित स्वर्ण मयूर पुरस्कार जीता है, यानी ऑप्शन डी राइट है, ठीक है, डोबांस। अगला प्रश्न है दोस्तों, संघ लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यूपीएससी यानी union public service commission Arvind Saxena को जो है नियुक्त किया गया है, ठीक है। इनका कार्यकाल होगा 2020 तक, 2020 तक इनका कार्यकाल होगा। अभी तक ये कार्यवाहक अध्यक्ष रूप में थे, अब इनको अध्यक्ष बना दिया गया है। अरविंद सक्सेना यानी ऑप्शन सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 14 दोस्तों, making of new India transformation under Modi government नामक किताब के लेखक का नाम क्या है? तो दोस्तों देखिए दोस्तों, making of new India transformation under Modi government जो है वित्त मंत्री अरुण जेटली ने 27 नवंबर को राष्ट्रपति भवन में रामनाथ कोविंद की मौजूदगी में मौजूदगी में जो रिलीज किया है। इस किताब में दोस्तों सरकार जो है खास तौर पर प्रधानमंत्री के कामकाज के तरीकों को लेकर नज़रिया पेश करने की कोशिश की गई है। जिसके राइटर कौन है याद रखिएगा, विवेक देवराय, ठीक है, ऑप्शन सी विवेक देवराय हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक को नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों आपको बता दें, हाल ही में एन आर गुंटूर को परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के, के अध्यक्ष रूप में चुना चुन लिया गया है, ठीक है। तो आपको याद रखना है, ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा, एन आर गुंटूर, ठीक है। और 15 नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को भारत के राष्ट्रपति के आदेशों के अनुरूप परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का गठन किया गया था 1983 में। तो ऑप्शन सी परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का चेयरमैन किस वैज्ञानिक को नियुक्त किया गया है? एन आर गुंटूर को।
अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नवंबर 2018 में भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके आगामी एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा क्वेश्चन। तो भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किए गए सुनील अरोड़ा जी को, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इससे पहले कौन थे? ओपी रावत थे। तो इनका कार्यकाल पूरा हो चुका था, तो अब नया मुख्य निर्वाचन आयुक्त किसको नियुक्त किया? सुनील अरोड़ा जी को। तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, अक्टूबर 2018 में आयरलैंड गणराज्य के राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया? देखिए दोस्तों, देश के चुनाव वोट के छप्पन प्रतिशत प्राप्त करने के बाद माइकल डी हिंगिस को आयरिश राष्ट्रपति के रूप में फिर से निर्वाचित किया गया है। ठीक है, यानी ऑप्शन सी करेक्ट है, माइकल डेनिस हिंगिस। ठीक है, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अक्टूबर 2018 में ब्राजील में राष्ट्रपति चुनाव किसने जीता? तो दोस्तों, सेना के पूर्व कैप्टन जेयर बोल्सोनारो को 28 अक्टूबर को ब्राजील का नया राष्ट्रपति चुन लिया गया है। ठीक है, यानी ऑप्शन डी राइट है, जेयर बोल्सोनारो ब्राजील के नए राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 24 अक्टूबर 2018 को किसने वर्ष 2014 के लिए संस्कृत सद्भाव के लिए टैगोर पुरस्कार जीता है? तो ये जीता दोस्तों राजकुमार सिंहजीत सिंह। ठीक है, राजकुमार सिंहजीत सिंह। देखिए दोस्तों, आपको बता दें, गुजरात के सरदार सरोवर बांध पर सरदार पटेल की दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति बना रहे प्रख्यात मूर्तिकार राम बंजी सुतार को 2016 का संस्कृत सद्भाव के लिए टैगोर पुरस्कार सम्मानित किया गया। और सुतार के अलावा दोस्तों, मशहूर कलाकार राजकुमार सिंहजीत सिंह को मणिपुरी नृत्य में उनके योगदान के लिए 2014 का और बांग्लादेश के एक सांस्कृतिक संगठन छाया नट को 2015 के लिए इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। ठीक है, तो वर्ष 2014 के लिए संस्कृत सद्भाव के लिए टैगोर पुरस्कार किसने जीता? राजकुमार सिंहजीत सिंह, यानी ऑप्शन सी राइट है। क्वेश्चन नंबर 20 है, किसे मिस ग्रैंड इंटरनेशनल 2018 का ताज पहनाया गया है? देखिए दोस्तों, पैराग्वे की Clara Sosa Miss Grand International 2018 चुनी गई हैं। ठीक है, तो यानी इसका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा इस क्वेश्चन का, क्लारा सोसा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, 2018 में साहित्य में जेसीबी पुरस्कार किसने जीता? तो देखिए दोस्तों, मलयालम लेखक बेन्यामीन ने पहला जेसीबी पुरस्कार 2018 जीता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। आपको बता दें कि इन्होंने अपनी पुस्तक जैस्मीन डेज के लिए पुरस्कार जीता है। उनकी पुस्तक याद रखिएगा, जैस्मीन डेज। ठीक है, जैस्मीन डेज, तो ये आपको याद रखना है। सियोल शांति पुरस्कार 2018 किसे दिया गया? तो देखिए दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी जी को अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और वैश्विक आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए आर्थिक विकास की गति देकर भारत में लोगों को जीवन स्तर को सुधारने और भ्रष्टाचार निरोधक उपायों और सामाजिक एकता के प्रयासों के जरिए देश में लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए 2018 के सियोल शांति पुरस्कार सम्मानित किया जाएगा। ठीक है, यानी ऑप्शन बी राइट है, नरेंद्र मोदी को।
ऊर्जा नीति में योगदान के लिए चौथे वार्षिक कर्नाट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो दोस्तों, केंद्रीय रेलवे और कोयला मंत्री पीयूष गोयल को भारत को बिजली के क्षेत्र में सुधार करने के लिए पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय का शीर्ष सम्मान कर्नाट पुरस्कार दिया जाएगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पीयूष गोयल को। क्वेश्चन नंबर चौबीस है दोस्तों, निम्नलिखित संगीतकारों में से किसे हृदयनाथ पुरस्कार दो अठारह सम्मानित किया गया है? तो प्रसिद्ध संगीतकार मोहम्मद जहूर खय्याम हाशमी को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार के लिए चुना गया है। ठीक है, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा शुष्क बंदरगाह निम्नलिखित में से किस जगह बनाया जाएगा? तो आपको बता दें कि केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग तथा पोत परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने 30 अक्टूबर को कोची कोचीन शिपयार्ड में देश के सबसे बड़े शुष्क डॉक की शिलान्यास कर दिया इन्होंने। ठीक है, सबसे बड़ा बंदरगाह, शुष्क बंदरगाह, यानी ऑप्शन ए राइट है, भारत का सबसे बड़ा शुष्क बंदरगाह कोचीन शिपयार्ड कोच्चि में। ठीक है, तो ये थे दोस्तों करंट अफेयर्स जनरल अवेयरनेस के टॉप 25 क्वेश्चन। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें दोस्तों, और आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दें, हम आपके लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। यदि वीडियो आपको पसंद आई है, आपके लिए हेल्पफुल, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको ऐसी डेली वीडियोज़ मिलती रहे। और दोस्तों आपको आगामी एग्जाम।